आज का video what is timer and how to work timer. Timer क्या होता है और टाइमर कैसे काम करता है। दोस्तों हमारे सामने एक टाइमर है सीमेंस कंपनी का। तो दोस्तों आज मैं इसके थ्रू आपको ये समझाऊंगा कि आखिर टाइमर क्या होता है और ये टाइमर कैसे वर्क करता है। तो दोस्तों ये हमारे सामने जो टाइमर है, इस टाइमर को हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक टाइमर। इलेक्ट्रॉनिक टाइमर इसको क्यों बोला जाता है? तो दोस्तों जो भी टाइमर हमारी एसी और डीसी दोनों से स्टार्ट हो जाते हैं वो हमारे इलेक्ट्रॉनिक टाइमर कहलाते हैं। तो दोस्तों ये जो है टाइमर हमारा इलेक्ट्रॉनिक टाइमर है। आपको कैसे पता चलेगा कि एसी से और डीसी दोनों से स्टार्ट हो रहा है? तो दोस्तों इसके साइड में आप देखिएगा, यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है 200, 240 वोल्ट और नीचे लिखा हुआ है 24 वोल्ट एसी और डीसी। तो इससे हमको ये पता चलता है कि हमारा एसी से भी स्टार्ट हो जाएगा और डीसी से भी स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहली चीज़ हमको ये देखना चाहिए कि हमारा जो टाइमर है, हम टाइमर किस पर्पज़ से यूज में ले रहे हैं। आपने अधिकतर जो टाइमर देखे होंगे स्टार डेल्टा स्टार्टर में देखे होंगे, या फिर अगर आप किसी कंपनी में वर्क करते हैं तो आपने देखा होगा कि हम जो लाइटिंग को स्टार्ट करते हैं ना, तो लाइटिंग में हम टाइमर लगा देते हैं। हम ये नहीं चाहते कि हमारी लाइटिंग हम अपनी सुबह जाएँ और उसको ऑफ करें, रात को जाए तो वापस ऑन करें। हम उसके बजाय टाइमर लगा देते हैं। वो टाइमर जो होता है दोस्तों वो ऑफ डिले और ऑन डिले दोनों टाइमर होता है, यानी एक ही टाइमर के अंदर ऑन और ऑफ डिले दोनों होते हैं। पर ये जो टाइमर है ये ओनली ऑन डिले टाइमर है। ये आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो टाइमर है ये ऑफ डिले ऑन डिले दोनों है या नहीं? तो दोस्तों इसके ऊपर लिखा होता है, जैसे यहाँ पे इस पे लिखा हुआ है कि ऑन डिले टाइमर, यहाँ पे छोटे अक्षरों में लिखा हुआ है कि ऑन डिले। इसकी मैं फ़ोटो लगा दूंगा अगर आपको, ताकि ज़्यादा अच्छे से दिख सके। दोस्तों आपको एक और चीज़ मैं ये बताऊं कि अगर आपको कोई भी इक्विपमेंट है आपके पास, तो दोस्तों आप क्या उसको दो मिनट के लिए स्टडी किया कीजिए। ये कुछ बड़ी बात नहीं होती है, पर आपको बहुत सारा डाउट उससे अपने आप ही क्लियर हो जाएगा। अगर हम जब तक इसको नहीं पढ़ते हैं ना, ये बहुत डिफिकल्ट लगता है, पर हम इसको जब एक बार पढ़ लेते हैं तो ये इतना ईजी लगता है जिसकी हद नहीं। तो दोस्तों एक बार आप खुद ट्राई करा कीजिए जो भी आपके पास नए इक्विपमेंट आए। तो दोस्तों जैसे ये सीमेंस कंपनी का है और इसका जो सेटिंग टाइम रेंज है ना, जो ये टाइम रेंज जैसे यहाँ पे एक डायल होता है, जैसे ये डायल दिख रहा है, तो अभी ये चालीस सेकंड पे सेट है। तो ये कितने सेकंड का है? तो ये पाँच सेकंड से सौ सेकंड के बीच में हम इसको सेट कर सकते हैं। तो हमारा जो टाइमर है वो पाँच सेकंड से सौ सेकंड के बीच में है। अब आपको कभी टाइमर लाना है तो हमको क्या-क्या चीज़ें पता होनी चाहिए? तो हमको क्या, देखो दोस्तों हमको दो चीज़ें पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़, हम उसको जो चलाएंगे एसी से चलाएंगे या डीसी से चलाएंगे। हम स्टोर वाले के पास जाके ये बताना पड़ेगा कि हमको एसी टाइमर चाहिए तो कितने वोल्टेज का चाहिए, अगर डीसी चाहिए तो कितने वोल्टेज का चाहिए। पर ये जो हमारा टाइमर है ये इलेक्ट्रॉनिक टाइमर है, ये एसी पे भी चलता है और डीसी पे भी चलता है, ठीक है। इसकी सप्लाई, इसकी वायरिंग कैसे होती है वो भी मैं अभी आपको समझा दूंगा। इसके बाद में दोस्तों दूसरी चीज़ हमको बतानी पड़ेगी कि हमको टाइम रेंज क्या चाहिए, यानी जो भी हम टाइमर ले रहे हैं इसका टाइम रेंज क्या चाहिए। जैसे इसका है पाँच सेकंड से सौ सेकंड के बीच में। तो दोस्तों इसके अंदर और क्या क्या चीज़ है, तो यहाँ पे दो इंडिकेशन लैंप है। ये लैंप किस तरीके से वर्क करते हैं, जैसे यानी दोस्तों सबसे पहले हम टाइमर की वर्किंग समझ लेते हैं कि आखिर टाइमर कैसे काम करता है। तो दोस्तों मैंने मेरे लास्ट कुछ वीडियोज़ के अंदर बताया था आपको कि common NO and NC point आखिर क्या होते हैं। मैं क्या दोस्तों सारे वीडियो सीक्वेंस में बनाता रहता हूं ताकि आपका एक एक करके यानी बेसिक क्लियर होता रहे, फिर बाद में आप हाई लेवल पे जाएं। तो दोस्तों अभी मैंने आपको ये समझा रखा है कॉमन एनओ एनसी, फिर भी मैं इस वीडियो के अंदर आपको थोड़ा basic समझा दूंगा। तो दोस्तों आपको कभी भी टाइमर लेना है तो उस टाइमर के अंदर आपको ये देखना है कि आपका इसका ए वन और ए टू पॉइंट कहाँ है। दोस्तों टाइमर का A one A two point क्या होता है मैं आपको ये भी समझाऊं। जैसे मैंने आपको पहले बताया था एक कॉन्टेक्टर जो होता है ना, कॉन्टेक्टर आपने देखे होंगे, तो कॉन्टेक्टर को भी स्टार्ट करने के लिए एक ए वन ए टू पॉइंट होता है। तो दोस्तों ये A one A two point क्या होता है, हर जगह होता है। तो दोस्तों A one A two point का मतलब ये होता है ना कि जैसे कोई भी चीज़ होती है तो उसको स्टार्ट करने के लिए, उसको स्टार्ट करने के लिए सप्लाई, जैसे अभी कोई mcb है तो उस mcb को तो हम जाके हाथ से भी ऑन कर सकते हैं ना, पर जो टाइमर है इस टाइमर को हाथों से ऑन नहीं किया जाता, इस टाइमर को हम इलेक्ट्रिकल सप्लाई से ऑन करते हैं। तो ए वन ए टू जो होता है ना, इसकी सप्लाई के वायर होते हैं। जैसे हमारी जो घरों की ट्यूबलाइट होती है तो ट्यूबलाइट की सप्लाई का वायर होता है, उसी तरह इसका A one A two only इस टाइमर को स्टार्ट करने की सप्लाई के लिए होता है। तो दोस्तों अभी आपको यहाँ पे देखना है कि इसके अंदर A one and A two point कहाँ पर है। तो इसमें ऊपर ही ऊपर आपको दिख रहा है एक ए वन लिखा हुआ है और इसके आगे लिखा हुआ है ए थ्री, क्योंकि अभी मैंने आपको जैसे बताया था कि जो हमारा टाइमर है ये टाइमर हमारा एसी पे भी चलता है और डीसी पे भी चलता है। तो इसके ए वन जो है, ए वन पे यहाँ पे लिखा हुआ है दो सौ से दो सौ चालीस वोल्ट एसी। जैसे मैं आपको यहाँ पे लिख के भी बता देता हूँ ताकि आपको अच्छे समझ आए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है दो सौ बी, दो सौ वोल्ट से दो सौ चालीस वोल्ट एसी, ठीक है, ए वन पे ऐसा लिखा हुआ है। तो मतलब दोस्तों ए वन के अंदर हम फेस वायर देंगे जो कि होगा दो सौ से दो सौ चालीस के वोल्ट के बीच में। इसके आगे दोस्तों लिखा हुआ है ए थ्री, ए थ्री के लिख-, अंदर लिखा हुआ है दोस्तों चौबीस वोल्ट एसी और डीसी। तो इसके अंदर दोस्तों मैं चौबीस वोल्ट एसी भी दे सकता हूँ और डीसी भी दे सकता हूँ। इसके आगे दोस्तों लिखा हुआ है कॉमन पॉइंट, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके अलावा दोस्तों आपको ये चीज़ मैंने आप बता रखी है कि कोई भी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए हमको उसके अंदर दो चीज़ जोड़नी पड़ेगी, एक तो फेस और एक न्यूट्रल। अगर वो डीसी है तो उसके अंदर पॉजिटिव भी जोड़ना पड़ेगा और नेगेटिव भी जोड़ना पड़ेगा। तो अभी तो हमने पॉजिटिव पॉजिटिव या फेस फेस की बात करी। जैसे अभी ए वन के अंदर अगर आपको, आपके पास एसी सप्लाई है जो कि दो सौ वोल्ट है तो आप उसका फेस जो है ए वन के अंदर डाल दोगे। और अगर आपके पास डीसी सप्लाई है तो डीसी सप्लाई के अंदर अगर आपके पास में चौबीस वोल्ट डीसी है तो आप पॉजिटिव जो वायर है वो आप इसे ए थ्री में जोड़ दोगे, पर नेगेटिव कहाँ जोड़ दोगे? तो उसके लिए दोस्तों एक और सप्लाई है ए टू, तो ए टू दोनों के लिए कॉमन है, आप कोई सा भी यानी नेगेटिव हो या फिर न्यूट्रल हो दोनों आप ए टू के अंदर जोड़ सकते हो। इसके बाद में दोस्तों इसके तीन पॉइंट और बचे, एक कॉमन, एक एन ओ, एक एन सी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है टाइमर के अंदर। इसके ऊपर दोस्तों मैंने पहले भी वीडियो बना रखा है कि common N O N C point कैसे काम करता है, वो बहुत ही डीपली वीडियो है। अगर आपको बिल्कुल बेसिक देखना है तो आप उस वीडियो के अंदर देख सकते हो। तो आपको इस वीडियो के एंड में मैं सजेशन में डाल दूंगा या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो टाइमर है इसके अंदर देखो दोस्तों, अब मैं आपको यहाँ पे बना देता हूँ एक ए वन, एक ए टू, एक कॉमन, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों नीचे जो है एक एन सी कॉन्टैक्ट है, इसके बाद में एक एन ओ कॉन्टैक्ट है और उसके बाद में एक ए टू कॉन्टैक्ट है, ठीक है। अब मैंने जैसे आपको बताया था कि ये टाइमर हमारा ए सी से भी चलता है और डी सी से भी चलता है। तो अगर मेरे पास ए सी सप्लाई है तो मैं इस ए वन के अंदर जोड़ दूंगा फेस और मैं न्यूट्रल जोड़ दूंगा ए टू के अंदर। अगर मेरे पास डीसी सप्लाई है तो मैं डीसी चौबीस वोल्ट इसके अंदर दे दूंगा और मेरा डीसी का नेगेटिव जो होगा वो मैं इसके अंदर जोड़ दूंगा, तो मेरा टाइमर स्टार्ट हो जाएगा। अब टाइमर वर्क क्या करेगा वो बहुत सिंपल है। जैसे ये टाइमर On delay timer है, अगर on delay off delay timer क्या होता है, क्या वर्किंग है, अगर आपको इसके ऊपर भी डीपली वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, उसके ऊपर सिर्फ उस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ यही बात करूंगा कि on delay and off delay आखिर वर्क कैसे करता है और इसका कहाँ कहाँ उपयोग है। तो दोस्तों आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताया कीजिए कि इलेक्ट्रिकल की वीडियोस आपको किस टॉपिक पे चाहिए, ताकि मैं आगे भी वीडियोस बनाता रहूँ। अब जैसे मैं इसके अंदर क्या करता हूँ, जैसे मैं ये On delay timer है ना, तो मैं किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने के लिए यानी कुछ समय के लिए, जैसे मैं कोई भी चीज़ है, जैसे मेरी ये मोटर है, ठीक है, ये मेरी मोटर है, तो मैं इस मोटर को हैंड टू हैंड स्टार्ट नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ कि जो मेरी मोटर है, ये मेरी मोटर मैं बटन दबाऊँ उसके 10 सेकेंड बाद स्टार्ट हो। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, एक 10 सेकेंड पे टाइमर सेट करना पड़ेगा। अब ये कैसे सेट होगा दोस्तों, एक फेस वायर मैंने ए वन के अंदर दे दिया और एक न्यूट्रल वायर मैंने, हम 220 की बात कर रहे हैं अभी, ओनली एक 220 वोल्टेज पे। तो मैं क्या करूँगा, 220 वोल्टेज का फेस जो है वो मैं ए वन के अंदर दे दूंगा और न्यूट्रल डायरेक्ट दे दूंगा। और दोस्तों मेरा क्या होगा, जो मेरा जो मेरा जो मोटर का जो कॉन्टेक्टर है, उस कॉन्टेक्टर की जो सप्लाई है मैं इस कॉमन में दे दूंगा, ठीक है। इस कॉमन में मैंने सप्लाई दे दी। तो अब क्या होगा दोस्तों, मेरा जो फेस वायर है वो मेरा एनसी से कंटिन्यू निकलता रहेगा। कब तक निकलता रहेगा, ये जितने मैंने इसको डायल पे सेट कर रखा है, जैसे अभी 40 सेकंड पे डायल सेट कर रखा है, तो मतलब 40 सेकंड तक मेरा फेस एनसी से निकलता रहेगा। अगर मैं इसको कम कर दूंगा तो मेरा 5 सेकंड 10 सेकंड, तो मैं इसको 10 सेकंड पे कर देता हूँ। तो मैंने अभी ये कर दिया इसको 10 सेकंड पे सेट। तो अब क्या होगा दोस्तों, मेरा 10 सेकंड तक जो फेस है वो एनसी से निकलता रहेगा, पर जैसे 10 सेकंड कंप्लीट हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, मेरा जो कॉमन्स की सप्लाई जो एनसी से निकल रही थी, यानी नॉर्मली क्लोज से निकल रही थी, वो नॉर्मली ओपन से निकलने लग जाएगी। तो मेरी सप्लाई यहाँ से निकलना बंद हो जाएगी और मेरी सप्लाई यहाँ से निकलने लग जाएगी। तो मेरा 10 सेकंड के बाद फेस यहाँ से निकलने लग जाएगा। तो मैं इससे कुछ भी चीज़ को ऑपरेट करा सकता हूँ। तो ये On delay timer हो गया ना, कि यानी 10 सेकंड तक कोई भी चीज़ स्टार्ट नहीं हुई, 10 सेकंड बाद मेरी यहाँ पे सप्लाई मिली और मैं इससे लाइट भी ऑन कर सकता हूँ, कॉन्टेक्टर भी ऑन कर सकता हूँ, किसी भी चीज़ को ऑन कर सकता हूँ। आई होप कि आपको टाइमर के बारे में कुछ समझ आया होगा। अगर आपको on delay off delay timer के ऊपर भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। practical वीडियोस अगर आपकी डिमांड है तो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं इसके ऊपर practical वीडियो भी बनाऊंगा। दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताना। इलेक्ट्रिकल की वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।